नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में आप समगत है IPL 2020 को लेकर तमाम तैयारियां अपने अंतिम दोर में है सभी टीमे इसी महिने में UAE के लिए रवाना हो जाएंगी लेकिन उससे पहले सभी खिलाडियों और सपोर्ट स्टाफ का करोना टेस्ट कराया जा रहा है आपको बतादें UAE पहुचकर भी सभी का करोना टेस्ट दोबारा कराया जाएगा इसी बीच चन्नाई सूपर किंग्स ने भी अपने खिलाडियों का करोना टेस्ट कराना शुरू कर दिया है आपको बतादें टीम के कप्तान महिन सिंग दोनी इस समय राची में है दोनी को एक साल से जाधा समय से क्रिकट खेलते नहीं देखा गया है हलाकि IPL में फिर से MS दोनी चन्नाई सूपर किंग्स के कप्तान के तोर पर उतरेंगे लेकिन करोना वारिस में हमारी को देखते हुए तमाम साव धानिया बरती जा रही है इसी बीच बुदवार को एमेर धोनी का COVID-19 टेस्ट किया गया क्रुनाना का स्पताल की मेडिकल टीम ने उनके घर पहुँचकर करोना वारिस की जाच के लिए सेंपल लिया धोनी के COVID-19 टेस्ट की रिपोर्ट गुरुवार तक आ सकती है UAE में होने वाले IPL से पहले CSK का चन्ने में एक ट्रेनिंग कैम्प है कैम्प में शामिल होने के लिए COVID रिपोर्ट नेगिटिव आनी जरूरी है रिपोर्ट नेगिटिव आने के बाद 14 अगस्त को धोनी चन्ने के लिए रवाना हो सकते हैं यही कारण है कि उनका COVID-19 टेस्ट हुआ है जिसका नतीजा अभी आना बाकी है बताते राहस्तान रोयल्स की टीम के फिल्डिंग कोच कोरोना पॉजिटिव पाए गया था आपको बताते IPL 2020 का योजन 29 मार्ट से होना था तो MS धोनी अपनी टीम के बाकी साथियों के साथ चन्नी में ट्रेनिंग कैम का हिस्सा बने थे लेकिन जैसे ही कोरोना वाइरस के कारण IPL को स्थगित किया गया तो CS के फ्रेंचाइजी ने भी ट्रेनिंग कैम को रद कर दिया और सभी खिलाडियों को अपने अपने घर भेज दिया इसके बाद से ही धोनी राची में थे लेकिन हाली मोन को JSEA स्टेडियम में प्राक्टिस करते हुए भी देखा गया था फिलाल के लिए स्वीडियो मिलता ही ऐसे ही तमाम स्पोर्ट्स अपडेट्स के लिए बने रहें One India के साथ